नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे जोड़ों के दर्द के बारे में, Joint pain, जिसे arthritis भी कहते हैं। इसके लक्षण, कारण, इसका परीक्षण कैसे करें एवं इसकी मेडिसिन। शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। जोड़ों के बीच में एक फ्लूइड पाया जाता है जिसे synovial fluid कहते हैं। यदि ये कम होने लगता है या सूखने लगता है, जिसके कारण हमारे जोड़ आपस में टकराने लगते हैं, फिर जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है, जिसे arthritis भी कहते हैं। इसके लक्षण या हमें कैसे पता चलेगा ये बीमारी हमें शुरू हो गई है। ये एक बहुत ही गंभीर बीमारी है। ये 50 वर्ष के ऊपर वाले व्यक्तियों में अधिक पाई जाती है। इस बीमारी में व्यक्तियों को अधिक दर्द एवं सूजन आ जाती है। घुमाने या मूव करने में अधिक परेशानी होती है। इसके कारण नमक अधिक खाने से, अधिक तला हुआ खाना या बाहर के खाना खाने से, जिसका वज़न अधिक होता है उसको भी इस बीमारी का सामना करना पड़ता है। अधिक शराब या सिगरेट पीने से भी ये बीमारी हो जाती है। इसका परीक्षण कैसे करें? सबसे पहले हड्डी के डॉक्टर स्पेशलिस्ट को दिखाएं ताकि सही ट्रीटमेंट और सुझाव मिल सके। खून की जांच कराएं, जैसे uric acid, R A factor, calcium. X-ray की जांच कराएं, synovial fluid की जांच कराएं। यदि आप अपने डॉक्टर को नहीं दिखा पा रहे हैं तो आज ही टैबलेट ग्लूकोजामाइन एवं टैबलेट कैल्शियम विटामिन्स आज से ही चालू कर दें ताकि अपनी प्रॉब्लम ज़्यादा ना बढ़ सके। और यदि प्रॉब्लम अभी कुछ ही दिनों से है तो इन ही दवाइयों से ये प्रॉब्लम ख़त्म हो सकती है। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।